अभी तक हमने रिकार्डो और आधुनिक सिद्धांत के लगान के विषय में अध्ययन किया था। आज हम आभास लगान या क्वाजी रेंट के विषय में अध्ययन करेंगे और अंत में इस चैप्टर से संबंधित कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट है, फर्स्ट है मीनिंग ऑफ क्वाजी रेंट। आभास लगान की धारणा प्रोफेसर मार्शल द्वारा दी गई और यह रिकार्डो के लगान की अवधारणा पर आधारित है। मार्शल ने यह विचार प्रस्तुत किया कि मनुष्य द्वारा निर्मित मशीनों तथा यंत्रों की पूर्ति अल्पकाल में नहीं बढ़ाई जा सकती, जबकि दीर्घकाल में इन मशीनों की पूर्ति को बढ़ाया जा सकता है। अतः अल्पकाल में यह पूंजीगत साधन भी वही लक्ष्य प्रस्तुत करते हैं जो भूमि जो भूमि अल्प और दीर्घकाल में करती है, अर्थात स्थिर पूर्ति का लक्षण। पूंजीगत वस्तुओं को जो आय अल्पकाल में प्राप्त होती है वह लगान की तरह ही होती है। मार्शल ने इसे आभास लगान कहा है। इसकी परिभाषा इस प्रकार दी है: वह आय जो मशीनों तथा मनुष्य द्वारा निर्मित उत्पादनों के दूसरे औजारों से उपलब्ध होती है, आभास लगान कहलाती है। और इसी प्रकार प्रोफेसर सिल्वरमैन के अनुसार उत्पत्ति के उन साधनों की अतिरिक्त आय जिनकी पूर्ति दीर्घकाल में तो बढ़ाई जा सकती है परंतु अल्पकाल में स्थिर रहती है, को आभास लगान कहते हैं। इन परिभाषाओं के आधार पर यह निष्कर्ष निकलता है कि एक उत्पादक को परिवर्तनशील लागत के ऊपर अल्पकाल में जो आधिक्य प्राप्त होता है उसे आभास लगान कहते हैं। आभास लगान इक्वल्स टू कुल आगम माइनस कुल परिवर्तनशील लागतें, total revenue minus total variable cost. दीर्घकाल में पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में सभी लागतें परिवर्तनशील लागतें होती हैं तथा कुल आगम एवं कुल लागत बराबर होती हैं, अतः आभास लगान समाप्त हो जाता है। हम आभास लगान की अवधारणा का अध्ययन दो शीर्षकों के अंतर्गत कर सकते हैं, जो है मार्शल का अप्रोच और आधुनिक अप्रोच, आधुनिक दृष्टिकोण। सबसे पहले है मार्शल का अप्रोच या मार्शल का दृष्टिकोण। मार्शल का कहना था कि जिस तरह भूमि से लगान प्राप्त होता है उसी तरह उत्पादन के अन्य साधनों से भी लगान प्राप्त हो सकता है। हम जानते हैं कि लगान के उदय होने का मुख्य कारण किसी साधन की मांग की तुलना में पूर्ति कम होना है। भूमि की पूर्ति सीमित अथवा बेलोच होने के कारण इससे प्राप्त आय इस पर किए गए व्यय से अधिक होती है और इस प्राप्त बचत और या आधिक्य को लगान कहते हैं। इसी प्रकार उत्पत्ति के अन्य साधन जैसे मशीन आदि की पूर्ति भी अल्पकाल में नहीं बढ़ाई जा सकती, अर्थात अल्पकाल में उसकी पूर्ति भी भूमि की तरह सीमित होती है। सेकंड अप्रोच है आधुनिक दृष्टिकोण या मॉडर्न अप्रोच।
एक उत्पादक की किसी वस्तु की उत्पादन लागत दो प्रकार की होती है। फर्स्ट, निश्चित अथवा अनुपूरक लागत, फिक्स्ड और सप्लीमेंट्री कॉस्ट। सेकंड, प्रमुख या परिवर्तनशील लागत, प्राइम और सप्लीमेंट्री कॉस्ट। निश्चित लागत उत्पादन के साथ ना तो बढ़ती है ना ही कम होती है, जैसे भवन, मशीन आदि पर किया गया व्यय। यदि उत्पादन कार्य बंद भी कर दिया जाए तो निश्चित लागत समाप्त नहीं होगा, परंतु परिवर्तनशील लागत उत्पादन की मात्रा के अनुपात में घटती या बढ़ती रहती है, जैसे श्रम, कच्चा माल आदि से संबंधित लागतें। अल्पकाल में यदि किसी उत्पादक को परिवर्तनशील लागत के बराबर भी वस्तु बेचने की कीमत प्राप्त हो जाती है तो वह उत्पादन जारी रखेगा, क्योंकि उत्पादन बंद करने पर भी उसे निश्चित लागत का भार सहना पड़ता है। उत्पादक को अल्पकाल में परिवर्तनशील लागत से जितनी अधिक आय प्राप्त होती है उसे आभास लगान कहते हैं, क्योंकि यह अतिरिक्त आय एक तरह से निश्चित तथा स्थायी साधनों का प्रतिफल है। इस आभास लगान को हम ऐसे समझ सकते हैं कि आभास लगान इक्वल्स टू वस्तु की कीमत माइनस परिवर्तनशील लागत, cost of commodity minus average variable cost. और उदाहरण से हम समझ सकते हैं इसको, अगर कीमत प्रति इकाई तीस रुपये है और औसत परिवर्तनशील लागत नौ रुपये है तो आभास लगान होगा तीस माइनस नौ equals to twenty one rupees प्रति इकाई। नेक्स्ट है quasi rent is zero but never negative. आभास लगान शून्य हो सकता है किंतु ऋणात्मक नहीं हो सकता। आभास लगान उसी समय ऋणात्मक हो सकता है जब वस्तु की कीमत औसत परिवर्तनशील लागत से कम हो, परंतु ऐसी स्थिति उत्पन्न ही नहीं होगी क्योंकि जब वस्तु की कीमत फर्म की औसत परिवर्तनशील लागत से कम होगी तो फर्म अपना उत्पादन बंद करके अपनी हानि को न्यूनतम बनाएगी। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में जब फर्मों का उद्योग में आवागमन पूर्णतः स्वतंत्र होता है तो ऐसी फर्म जिसकी वस्तु की कीमत औसत परिवर्तनशील लागत से कम है, निश्चय ही अपना उत्पादन कार्य बंद कर देगी। इसके विपरीत अपूर्ण प्रतियोगिता में भी फर्म कुछ समय के लिए बाजार की दशाओं में अनुकूल परिवर्तन की प्रतीक्षा करेगी और इन परिवर्तनों के अभाव में वह अपना उत्पादन रोक देगी। अतः यह कहा जा सकता है कि आभास लगान कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता। आभास लगान के से यह निष्कर्ष निकलता है कि आभास लगान भूमि के लगान की भांति ही एक अतिरेक है, जो मानव द्वारा निर्मित पूंजीगत वस्तुओं की केवल अल्पकाल में उनकी बेलोचदार पूर्ति होने के कारण प्राप्त होता है।
सेकंड, आभास लगान एक अस्थायी आधिक्य है क्योंकि यह केवल अल्पकाल में प्राप्त होता है और दीर्घकाल में समाप्त हो जाता है। थर्ड, आभास लगान शून्य हो सकता है किंतु कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता। नेक्स्ट है comparative study of rent and quasi rent. लगान और आभास लगान में अंतर। फर्स्ट पॉइंट है, लगान अल्पकाल और दीर्घकाल दोनों में ही उत्पन्न होता है। आभास लगान केवल अल्पकाल में ही प्राप्त होता है, दीर्घकाल में आभास लगान समाप्त हो जाता है। सेकंड पॉइंट, लगान कभी शून्य नहीं होता। अल्पकाल में वस्तु की कीमत उसकी परिवर्तनशील लागत के बराबर हो जाती है तो आभास लगान उस समय शून्य हो जाता है। थर्ड, लगान स्थायी होता है, आभास लगान अस्थायी होता है। फोर्थ, कुछ अर्थशास्त्रियों के अनुसार लगान एक अर्जित आय है और आधुनिक अर्थशास्त्रियों आभास लगान को एक आवश्यक आय मानते हैं। लगान प्राकृतिक साधनों का भुगतान होता है और आभास लगान मानव निर्मित साधनों के लिए दिया जाता है। और अब कुछ क्वेश्चंस जो आपकी प्रैक्टिस के लिए दिए गए हैं। First question, rent is the reward for use of dash. Option है लेबर एंड लैंड। लगान किसके उपयोग का प्रतिफल है, भूमि या श्रम का? Second question, which of the following is not a factor of production? Option है लैंड एंड मनी। निम्नलिखित में से कौन उत्पादन का कारक नहीं है, भूमि या मूल्य? Third, Ricardian theory of rent is dash. Option है शॉर्ट रन कंसेप्ट और लॉन्ग रन कंसेप्ट। रिकार्डो का सिद्धांत अल्पकालीन है या दीर्घकालीन? Fourth, modern theory of rent is propounded by Mrs John Robinson या रिकार्डो। आधुनिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया, मिसेस जॉन रॉबिन्सन या रिकार्डो द्वारा? Fifth, complete the formula, rent equals to actual earning minus dash transfer earnings और क्वाजी रेंट। लगान सूत्र को पूर्ण कीजिए, लगान इक्वल्स टू वास्तविक आय माइनस डैश। ऑप्शन हैं स्थानांतरण आय या आभास लगान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ricardian theory of rent arises due to scarcity और differences in the fertility of land. Ricardo का सिद्धांत उत्पन्न होता है भूमि की सीमित मात्रा या भूमि की उर्वरता के कारण। Next seventh question, specific and non specific factors are basis for modern theory और रिकार्डियन थ्योरी ऑफ रेंट। विशिष्ट और अविशिष्ट साधन आधार हैं आधुनिक सिद्धांत के या रिकार्डो के सिद्धांत के। Who has given the concept of quasi rent, Professor Marshall या प्रोफेसर एडम स्मिथ? आभास लगान का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया, प्रोफेसर मार्शल या professor Adam Smith? Ninth, Ricardian theory of rent is based on law of diminishing returns, is it true और फॉल्स? रिकार्डो का लगान सिद्धांत उत्पत्ति ह्रास नियम पर आधारित होता है, सत्य या असत्य? Tenth, rent will be zero but never negative in quasi rent, is it true और फॉल्स? लगान शून्य हो सकता है परंतु कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता, यह सत्य है या असत्य?